अगर हम सोलर लगवाने के बारे में किसी से राय लेते हैं तो अधिकतर ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम या ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम में से किसी एक को चुनने को बोलते हैं, लेकिन बाजार में एक और विकल्प उपलब्ध है और वो है हाइब्रिड सोलर सिस्टम। आज हम हाइब्रिड सोलर सिस्टम की सारी जानकारी जानेंगे, जैसे हाइब्रिड सोलर सिस्टम कैसे काम करता है और इसके फायदे और नुकसान क्या क्या है, और साथ में जानेंगे इस पर कितने सब्सिडी मिलती है। इन सभी को आज हम इस वीडियो में जानेंगे, वो भी कम समय में। जैसे कि मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम और ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम की सारी जानकारी इन वीडियो में मिल जाएगी और इनकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इन वीडियो को देखने के बाद आपको हाइब्रिड सोलर सिस्टम अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम और ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम से मिलकर ही हाइब्रिड सोलर सिस्टम बनता है। अब जानेंगे हाइब्रिड सोलर सिस्टम कैसे काम करता है। जैसे हाइब्रिड सोलर सिस्टम तीन स्टेप में काम करता है। सबसे पहले हाइब्रिड सोलर सिस्टम आपके उपकरणों को चलाता है, उसके बाद हाइब्रिड सोलर सिस्टम बैटरी को चार्ज करने लगता है। जब आपकी बैटरी फुल चार्ज हो जाती है, उसके बाद हाइब्रिड सोलर सिस्टम से आने वाली बिजली को नेट मीटर के द्वारा ग्रिड पर भेज दी जाती है। आपका सोलर सिस्टम जितनी ज्यादा यूनिट बिजली ग्रिड में भेजेगा, उतना ही बिजली बिल कमाएगा। ये सारा प्रोसेस ऑटोमेटिक होता है। अब जानेंगे हाइब्रिड सोलर सिस्टम के फायदे। जैसे इस सोलर सिस्टम में लगी बैटरियों का बैटरी बैकअप 8 से 10 घंटे का होता है। हाइब्रिड सोलर सिस्टम बैटरी के साथ साथ एक्स्ट्रा बिजली को ग्रिड पर भेजता है। अगर हाइब्रिड सोलर सिस्टम को ग्रिड से बिजली नहीं मिले तब भी यह काम करता है। हाइब्रिड सोलर सिस्टम का उपयोग भारी इलेक्ट्रॉनिक्स चीजें जैसे solar air conditioner, fridge, cooler आदि को चलाने के लिए लगवाया जाता है। अब जानेंगे हाइब्रिड सोलर सिस्टम के नुकसान। जैसे हाइब्रिड सोलर सिस्टम का मेंटेनेंस थोड़ा महंगा होता है, क्योंकि इसमें भी सोलर बैटरी लगानी पड़ती है। अब बात आती है कि क्या हाइब्रिड सोलर सिस्टम लगवाने पर सब्सिडी मिलती है। इसका जवाब है हाँ, लेकिन सरकार सब्सिडी किलोवाट के अनुसार देती है। जैसे एक किलोवाट सोलर सिस्टम से लेकर तीन किलोवाट सोलर सिस्टम पर 40% की सब्सिडी मिलती है और चार किलोवाट सोलर सिस्टम से लेकर 10 किलोवाट सोलर सिस्टम पर 20% की सब्सिडी मिलती है और 10 किलोवाट सोलर सिस्टम से अधिक वाले सोलर सिस्टम पर कोई सब्सिडी नहीं मिलती। इसी तरह की जानकारी से भरी वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।